नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हमारे यहाँ UGC_NET की Paper 1 और Paper 2 साइकोलॉजी की प्रिपरेशन कराई जा रही है, जिसमें हम अभी Paper 1, Paper 1 में यूनिट 1 हमारा चल रहा है और यूनिट 1 में मैंने काफ़ी सारी क्लासेस ली हुई है और आज हम देखने वाले हैं मूल्यांकन के बारे में, यानी कि Evaluation के बारे में आज हम देखने वाले हैं। अ, शायद हमारा ये यूनिट अब कंप्लीट होने में लगभग 4 या 5 क्लास अब उसकी बनेगी, उसके बाद हमारा ये यूनिट 1 पू-, पूरा हो जाएगा। उसके बाद हम दूसरा यूनिट ले लेंगे, यानी कि जो रिसर्च वाला है वो रिसर्च वाला यूनिट हम कंप्लीट कराएंगे। तो दोस्तों देखिए, मूल्यांकन क्या है, मूल्यांकन के प्रकार कितने हैं, मूल्यांकन की प्रणालियाँ कौन-कौन सी है और किस तरीके से मूल्यांकन की प्रक्रिया की जाती है, उन सारी बातों की आज हम चर्चा करने वाले हैं। चर्चा करने से पहले आप सभी को एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो आप उसे लाइक कीजिएगा, अपने और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि आपके साथ-साथ उनको भी, अ, इस पढ़ाई में, अ, मदद रूप हो जाए। और हमारे जो इस चैनल जो चैनल है उसको आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि, अ, इस चैनल पर जो भी अपडेट डाली जाती है उसकी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, बातें न करते हुए हम आज मूल्यांकन के बारे में यानी कि Evaluation के बारे में पढ़ने वाले, बहुत अच्छे से आपको सिखाने वाली हूँ। I hope आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, किसी भी प-, किसी भी शिक्षण की प्रक्रिया जो होती है उसमें सबसे पहले क्या होता है, हमें समस्या मिलती है। क्या मिलती है हमें? समस्या मिलती है। थोड़ा सा मूल्यांकन के ब-, बारे में थोड़ा सा हम डिटेल्स में देख लेते हैं। तो देखिए, को, कोई भी शिक्षण की प्रक्रिया होती है उसमें सबसे पहले हमें क्या मिलती है, समस्या मिलती है। ओके, अब क्या होती है कि जो समस्या मिलती है उसके समाधान के लिए हम क्या करते हैं, कुछ उद्देश्य बनाते हैं। क्या बनाते हैं? कुछ उद्देश्य बनाते हैं। अब इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए क्या किया जाता है, शिक्षण कार्य किया जाता है। देखिए, सबसे पहले हमें क्या मिला, समस्या मिली। अब उस समस्या को हल करने के लिए हम कुछ उद्देश्य बनाते हैं, यानी कि पर्पस बनाते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, शिक्षण कार्य करते हैं। और शिक्षण कार्य की प्रक्रिया के अंत में हम क्या करते हैं, उसके अंत में हम मूल्यांकन करते हैं कि बच्चे की समस्या का समाधान हुआ कि नहीं हुआ, बच्चा कितना सीख पाया है, कहाँ पर उसको कठिनाई, अ, मालूम पड़ रही है और कहाँ पर वो भटक रहा है, ओके। तो ये सारी बातें जानने के लिए हम लास्ट में क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम, हमें कोई समस्या होती है, उस समस्या की, उस समस्या को हल करने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ उद्देश्य बनाते हैं। उन उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए हम क्या करते हैं, शिक्षण कार्य करते हैं। अब शिक्षण कार्य कर, कर किया जाए, यानी कि बच्चों को सिखाया जाए, और सिखाने के बाद हम क्या करते हैं, उसका मूल्यांकन करते हैं कि बच्चा कितना सीख पाया, कितना नहीं सीख पाया, अब आगे उसे कैसे सिखाना है, वो सारी बातें हमें कब पता चलेगी, जब हम मूल्यांकन करेंगे तब हमें पता चलेगी। किसी भी शैक्षणिक प्रक्रिया में मूल्यांकन एक कैसी प्रक्रिया होती है, सतत प्रक्रिया होती है। कैसी होती है, सतत प्रक्रिया होती है। जो शैक्षिक सीमा के अंतर्गत हमें पता लगाती है कि क्या उचित है, क्या अनुचित है, ओके, क्या उचित है, क्या अनुचित है, क्या सही है, क्या गलत है, इन सारी बातों को, अ, सा, इन सारी बातों का पता हमें कैसे मिलता है, तो मूल्यांकन से ही तो हमें पता चलता है कि बच्चा कितना सीखा है, कितना अच्छा सीखा है, कितना गलत सीख गया, कितना उसने उचित सीखा, कितना उसने अनुचित सीखा, अब उसका निदान कैसे करना है, उसके, उसका उपचार कैसे किया जाएगा, इन सारी बातों का हमें कब पता चलता है, जब हम मूल्यांकन, लेकिन मूल्यांकन भी कैसा सतत किया जाए तब पता चलता है। तो मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है वो कैसी होती है, सतत होती है, ओके। मूल्यांकन की प्रक्रिया के अंतर्गत शिक्षण और शिक्षा दोनों ही सहसंबंधित होते हैं। देखिए यहाँ पर जो मूल्यांकन की प्रक्रिया है उसमें जो शिक्षा है और जो शिक्षण है वो दोनों प्रक्रिया कैसी होती है, एक दूसरे के साथ सहसंबंधित होती है। क्या होती है, एक दूसरे के साथ सहसंबंधित होती है। तो शिक्षा और शिक्षण ये दोनों प्रक्रिया जो होती है वो एक दूसरे के साथ सहसंबंधित होती है। उसके बाद देखते हैं कि शिक्षण की प्रक्रिया के अंतर्गत मूल्यांकन का विशेष महत्व है। अगर देखिए आप मूल्यांकन नहीं करेंगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपने कैसा पढ़ाया है। अगर मैं आपको कुछ पढ़ा रही हूँ तो मैं आप, आप लोगों का टेस्ट लूँगी, तभी तो मुझे पता चलेगा कि आप क्या, कितना सीखे हैं मुझसे और कितना नहीं सीखे। अगर आपने अच्छे से सीखा होगा तो आपका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहेगा, है ना, आपका स्कोरिंग भी अच्छा रहेगा। अगर आप, आप, आपने अच्छे से नहीं सीखा है या तो फिर आपको कोई कठिनाई उसमें समझने में आई होगी और आपने नहीं बताया होगा तो उसका स-, उस समस्या का समाधान नहीं हुआ होगा, तो क्या होगा, आपका जो परफॉर्मेंस है वो कैसा होगा, वो ख़राब रहेगा, है ना। आपकी स्कोरिंग भी कैसी आ जाएगी, नीचे आ जाएगी। तो, अ, आप कोई भी प्रक्रिया, जो मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है, जो शिक्षण की जो प्रक्रिया है, उसमें मूल्यांकन का विशेष महत्व होता है। अ, जहाँ भारतीय शिक्षा आयोग, जिस जहाँ भारतीय शिक्षा आयोग भारतीय शिक्षा आयोग में भी कोठारी आयोग, क्या कोठारी आयोग, आपको पता ही होगा कोठारी आयोग के बारे में, आप सब जानते ही होंगे, है ना, बहुत फेमस आयोग है ये। तो कोठारी आयोग कब नियुक्त हुआ था? आपको पता ही होगा कि 1964 में कोठारी आयोग का, कोठारी आयोग को नियुक्त किया गया था। और 1966 में क्या हुआ था कि कोठारी आयोग ने राष्ट्रीय विकास और शिक्षा मंत्रालय में क्या किया, अपना एक रिपोर्ट दिया। उन्होंने क्या किया, अपना एक रिपोर्ट दिया, यानी कि शिक्षा के बारे में किस तरीके की शिक्षा होनी चाहिए, उसमें किस तरीके का मूल्यांकन होना चाहिए, इन सारी बातों को लेकर उन्होंने क्या किया, एक रिपोर्ट तैयार की। और ये रिपोर्ट उन्होंने कब सबमिट कराई, तो उन्होंने 1966 में गवर्नमेंट में सबमिट कराई। किसने कराई, तो कोठारी आयोग ने कराई। ये बात आपको याद रखनी है। हायर एजुकेशन के जो टॉपिक है, यूनिट है, उसमें भी ये बात आएगी। ओके, अभी मैं थोड़ा सा ही आपको बता देती हूँ, और डिटेल्स में इसके बारे में हम हायर एजुकेशन के यूनिट में पढ़ेंगे। ओके, तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि कोठारी आयोग था जो भारतीय शिक्षा आयोग है, और कोठारी आयोग कब नियुक्त हुआ था, तो 1964 में हुआ था। और उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की और उस रिपोर्ट को कब सबमिट कराया, तो 1966 में रिपोर्ट सबमिट कराया। तो उस कोठारी आयोग ने भी बताया, क्या बताया उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो कोठारी आयोग ने बताया कि मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया है। क्या बताया उन्होंने, मूल्यांकन एक कैसी प्रक्रिया है, सतत प्रक्रिया है, जहाँ शिक्षा के संपूर्ण प्रणाली और शैक्षिक उद्देश्य से संबंधित होती है। क्या होता है, जहाँ पर शिक्षा की जो संपूर्ण जो प्रणाली होती है और जो शिक्षण के जो उद्देश्य होते हैं उससे संबंधित ये मूल्यांकन होता है। यानी कि मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है वो क्या होती है, शिक्षा के संपूर्ण प्रणाली और शैक्षिक उद्देश्यों से संबंधित होती है। मूल्यांकन की प्रक्रिया में मुख्य रूप से विभिन्न प्रकार के परीक्षणों की सहायता से इसकी विशेषताएं ज्ञात की जाती है। अब देखिए, मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है उसकी जो विशेषताएं दो प्रकार, जो उनके परीक्षण हैं उन परीक्षणों की मदद से हम उस उसके बारे में ज्ञात कर सकते हैं। और ऐसे परीक्षण माने जाते हैं तो दो प्रकार के परीक्षण हैं। अब हम यहाँ पर आ जाते हैं हमारे टॉपिक पर। ये बात मैंने आपको मूल्यांकन के बारे में बताई कि मूल्यांकन क्या है और किस तरीके से होता है। ओके, उसकी जो जो प्रस्तावना थी वो मैंने आपको अभी बता दी। अब देखते हैं कि मूल्यांकन की परीक्षा, जो मूल्यांकन की प्रक्रिया होती है उसमें परीक्षण किस प्रकार के होते हैं और किस तरीके से उसमें मूल्यांकन किया जाता है। तो देखिए परीक्षण मूल्यांकन के जो परीक्षण है वो दो प्रकार के हैं। कौन कौन से? तो एक है मानक संदर्भित परीक्षण और दूसरा है निकष संदर्भित परीक्षण। अब मानक संदर्भित परीक्षण है उसे एनआरटी भी कहते हैं और निकष संदर्भित जो परीक्षण है उसे हम सीआरटी कहते हैं। अब देखिए मानक संदर्भित परीक्षण है उसका जो फुल फॉर्म है इंग्लिश में, तो उसका फुल फॉर्म है norm reference reference test, okay. तो नॉर्म रेफरेंस टेस्ट, ओके। और निकष संदर्भित परीक्षण है उसका फुल फॉर्म है क्रिटियर क्रिटेरियन और reference test, okay, criterion reference test. तो आपको इतना याद रखना है कि मानक संदर्भित परीक्षण है उसे हम एनआरटी कहते हैं और निकष संदर्भित परीक्षण जो है उसे हम सीआरटी कहते हैं। परीक्षण दो प्रकार के होते हैं, एनआरटी और सीआरटी, ये दोनों आपको याद रखने हैं। उसके बाद देखते हैं दोस्तों कि मूल्यांकन के प्रकार के बारे, देखिए मानक संदर्भित परीक्षण क्या है उसके बारे में पहले थोड़ा सा जान लेते हैं। चलिए मानक संदर्भित परीक्षण के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स लिखना मैं भूल गई हूँ, लेकिन चलो कोई बात नहीं, अभी मैं इसमें ही बता देती हूँ कि मानक संदर्भित परीक्षण क्या है और निकष संदर्भित जो परीक्षण है वो क्या है। तो देखिए शिक्षण में मूल्यांकन के अंतर्गत जब शिक्षक ऐसे परीक्षण का निर्माण करता है जिसमें वह समूह के संदर्भ में कुछ मानक निर्धारित करता है, क्या करता है, कुछ मानक निर्धारित करता है और उसके सापेक्ष उसके ही सापेक्ष ही कक्षा में छात्रों का अध्ययन करता है, तो उस ही मानक संदर्भित परीक्षण कहते हैं, जिसमें क्या होती लोचशीलता होती, यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी की संभावना यहाँ पर ज़्यादा बनती। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर मानक संदर्भित परीक्षण में क्या होता है कि शिक्षक है ना जो भी परीक्षण का निर्माण करता है जिसमें वो क्या होता है समूह के संदर्भ में कुछ मानक पहले से ही आ, कुछ नॉर्म्स जो होते हैं वो नॉर्म्स पहले से ही वो क्या करते हैं वो तय कर देते हैं, यानी कि निर्धारित कर देते हैं कि आ, आपको मान लीजिए कि आपको बताया जाए कि आपको फिफ्टी में से आपको मान लीजिए यहाँ पर कोई टेस्ट लिया गया है और उस टेस्ट ले, लिया जाने वाला है, तो आपको पहले से बता दिया जाता है कि अगर आपको पास होना है तो आपको फिफ्टी में से एटीन मार्क्स लाने होंगे फिफ्टी में से, ओके। यहाँ पर फिफ्टीन नहीं लेकिन फिफ्टी होगा, तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ फिफ्टी, फिफ्टी में से आपको एटीन मार्क्स लाने होंगे, तब जाकर आप क्या होंगे, पास होगी। तो यह क्या हुआ, ये नॉर्म्स पहले से ही तय किया गया। तो आ, मानक संदर्भित जो परीक्षण होता है, एनआरटी जो होता है, उसमें क्या होता है, पहले से ही तय किया जाता है कि उसका इतना ही नॉर्म्स होगा और उस नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही क्या होता है, बच्चों को बच्चों का परीक्षण किया जाता है। यहाँ पर क्या होती है, लोचशीलता ज़्यादा होती है, यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है। अब देखते हैं निकट संदर्भित परीक्षण में क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर 1963 में क्या, 1963 में रॉबर्ट ग्लेसर, आप आप ये सब लिख दीजिएगा ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो रॉबर्ट ग्लेसर, ग्लेसर, ओके, मैं बोल रही हूँ आपको सुनाई देता होगा, तो आप इसे रॉबर्ट ग्लेसर इसे अच्छे से लिख दीजिएगा। देखिए 1963 में रॉबर्ट ग्लेसर ने इसका निर्माण किया था। किसका निर्माण किया था? सीआरटी का निर्माण किया था। अब सीआरटी को क्या बोला जाता है वो मैंने आपको बता दिया, निकट संदर्भ संदर्भित परीक्षण बोला जाता है, या तो फिर क्रिटेरियन रेफरेंस टेस्ट भी बोला जाता है। तो जिसमें अब इसमें क्या होता है कि जब कोई शिक्षक किसी परीक्षण का परिसीमा का निर्धारण करके व्यक्तिगत रूप से किसी विशिष्ट क्षेत्र में छात्रों की सफलता, असफलता, उपलब्धि या निष्पादन का अध्ययन करता है। इसमें क्या होता है कि देखिए कुछ क्राइटेरिया नक्की किया जाता है, यानी कि परिसीमा नक्की की जाती है और परिसीमा उस परिसीमा के अकॉर्डिंग विशिष्ट क्षेत्र में, क्या विशिष्ट क्षेत्र में विद्यार्थी जो छात्र होते हैं उनके व्यक्तिगत रूप से उसकी सफलता या असफलता, उपलब्धि या फिर उसका जो परफॉर्मेंस है उसका अध्ययन कर किया जाता है और जिसमें लोचशीलता नहीं होती। देखिए यहाँ पर जब लोचशीलता थी, यहाँ पर बिल्कुल भी लोचशीलता होती नहीं है, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, निकष निकष संदर्भित परीक्षण कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पर आप आपको यहाँ पर दोनों में भेद समझ में आ गया होगा, एनआरटी और सीआरटी में। देखिए यहाँ पर क्या होता है, पहले से ही नॉर्म्स पहले से क्या किया जाता है, पहले से निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ पर यहाँ पर नॉर्म्स निर्धारित किया जाता है, यहाँ पर क्या किया जाता है, यहाँ पर क्राइटेरिया निर्धारित किया जाता है। ओके, यहाँ पर जो नॉर्म्स होते हैं वो का वो निर्धारित और यहाँ पर क्राइटेरियन यानी कि परिसीमा निर्धारित की, की जाती है। ओके, यहाँ पर लोचशीलता ज़्यादा होती, यहाँ पर लोचशीलता बिल्कुल भी नहीं होती। या ये किसके लिए, ये विशिष्ट क्षेत्र में व्यक्तिगत रूप से इसका अध्ययन किया जाता है। यहाँ पर क्या होता है, ये समूह के लिए ये व्यक्तिगत यानी कि कोई एक बच्चे पर मान लीजिए कि कोई एक बच्चा है तो उसको ड्राइंग का बहुत ही शौक है और वो ड्राइंग में बहुत ही अच्छा रहता है। तो तो ये क्या होता है, उसका सी आर टी यहाँ पर यहाँ पर उसका परीक्षण मान लीजिए उसको ड्राइंग ड्राइंग करा के उसका परीक्षण किया जाए तो ये हुआ व्यक्तिगत रूप से क्या हुआ, उसका विशिष्ट क्षेत्र में उसका अध्ययन किया गया। और यहाँ पर क्या होता है, समूह में सबको बिठाया जाता है और समूह में ही इसका टेस्ट लिया जाता है। ओके, तो ये था मानक संदर्भित और ये था हमारा निकष संदर्भित परीक्षण, यानी कि यहाँ पर एनआरटी और सीआरटी। एनआरटी में क्या होता है, समूह में होता है, ग्रुप में होता है, सीआरटी में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनली होता है। ओके, यहाँ पर नॉर्म्स के आधार पर होता है, यहाँ पर क्राइटेरिया के आधार पर होता है। ओके, इतना आपको यहाँ पर लोचशीलता ज़्यादा होती है, यहाँ पर लोचशीलता बिल्कुल भी नहीं होती है। तो ये थी परीक्षण के प्रकार की बात। अब आगे देखते हैं दोस्तों कि मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है उसमें लगातार छात्रों को कमियों, उनके दोस्त आदि का अगर पता लगाना है तो उसके अनुरूप क्या होता है, उसमें जो अनुरूप प्रभाव डाला जाता है जिसमें छात्रों के विकास की प्रक्रिया क्या होती है, संचालित होती है। अब मूल्यांकन के माध्यम से ही छात्रों की जो विकास संबंधित विभिन्न योजनाएँ संचालित की जाती है। क्या की जाती है, विभिन्न योजनाएँ उसके जो छात्रों के विकास की जो संबंधित योजनाएँ हैं उसे संचालित की जाती है। किसके माध्यम से की जाती है, तो मूल्यांकन के माध्यम से की जाती है। अब मूल्यांकन के द्वारा जब विभिन्न प्रकार की पाठ्यक्रम का जो पुनर्निरीक्षण किया जाता है, मूल्यांकन के द्वारा क्या, क्या किया जाता है, विभिन्न प्रकार के जो पाठ्यक्रम होते हैं उनका पुनर्निरीक्षण किया जाता है। सॉरी, मूल्यांकन के द्वारा छात्रों का क्या किया जाता है, तुलनात्मक अध्ययन भी होता है। देखिए मूल्यांकन के आधार पर क्या होता है, छात्रों का तुलनात्मक अध्ययन भी हो जाता है कि मान लीजिए कि ये बच्चा पढ़ाई में बहुत अच्छा है तो ये बच्चा पढ़ाई में थोड़ा सा कम है, तो ये तुलना भी एक दूसरे स्टूडेंट के साथ भी की जाती है। मूल्यांकन के आधार पर हमें को, कोई कक्षा होती है तो कक्षाओं के बीच भी हम तुलना कर सकते हैं ना। तो हमें हम क्या मूल्यांकन के आधार पर छात्रों का तुलनात्मक अध्ययन भी होता है। तो ये थी मूल्यांकन के बारे में बातें, यानी कि मूल्यांकन की विशेषता के बारे में भी, भी इसमें बात की गई। अब देखते हैं मूल्यांकन के प्रकार के बारे में, यानी कि टाइप्स ऑफ Evaluation. ओके, तो मूल्यांकन के मूल मूल रूप से देखा जाए तो उनके चार प्रकार देखे जाते हैं और उसमें भी बहुत सारे प्रकार होते हैं, लेकिन वो हम आगे पढ़ने वाले, लेकिन मुख्य रूप से हम इसे चार रूप में डिवाइड कर सकते हैं। ओके, तो देखिए कौन सा नैदानिक मूल्यांकन। अब नैदानिक मूल्यांकन में भी क्या आ जाएगा, उपचारात्मक मूल्यांकन भी इसमें आ जाएगा, यानी कि डायग्नोस्टिक Evaluation, ओके, निर्माणात्मक मूल्यांकन फॉर्मेटिव Evaluation, संकलनात्मक मूल्यांकन जिसे हम कहते हैं समेटिव Evaluation, उसके बाद है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन जिसे हम कहते हैं एस सी ई, जिसे जिसका फुल फॉर्म है एस सी का अगर sorry C C E, okay, यहाँ पर एस नहीं होगी, सी सी ई होगा। ओके, यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान दे दीजिए, सी सी ई। ओके, तो जो सी सी है उसका फुल फॉर्म होगा कंटिन्यूस एंड कंप्रेसिव Evaluation. तो आपको इसका फुल फॉर्म भी आना चाहिए। ओके, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का शॉर्ट नेम अगर शॉर्ट में देखें तो इसे सी सी ई के नाम से जाना जाता है और इसी सी सी ई का फुल फॉर्म है continuous and comprehensive evaluation. Okay, इन सारी बातों के बारे में अब हम डिटेल्स में आगे देखते हैं। चलिए अब देखते हैं नैदानिक मूल्यांकन के बारे में सबसे पहले देख लेते हैं। तो नैदानिक मूल्यांकन क्या है उसके बारे में थोड़ा सा पहले हम देख लेते हैं। ओके, चलिए देखते हैं। तो नैदानिक मूल्यांकन को हम क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक Evaluation कहते हैं। क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक Evaluation. आपको हिंदी के साथ साथ इंग्लिश वर्ड भी याद रखने हैं। कुछ कुछ ऐसे वर्ड होते हैं कि जिनके चार पांच अर्थ निकलते हैं और जब UGC_NET में एग्ज़ाम में जो पूछ क्वेश्चन पूछा जाता है तो क्वेश्चन में क्या करते हैं, अलग अलग नाम दिए जाते हैं। तो अगर आपने एक ही नाम याद रखा होगा हिंदी में तो आपको बहुत ही दिक्कत हो जाएगी क्वेश्चन को समझने में। इसीलिए हम आ, मैं मोस्टली क्या करती हूँ, इंग्लिश में भी वर्ड लिख देती हूँ ताकि आपको इंग्लिश में एक ही वर्ड मिलेगा, लेकिन जो हिंदी में आपको दो तीन चार ऐसे वर्ड मिल जाएंगे। तो हमें इंग्लिश के वर्ड भी आपको याद रखने होंगे। तो चलिए नैदानिक मूल्यांकन के बारे में अब देख लेते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक Evaluation कहते हैं। देखिए इसमें क्या होता है कि शिक्षण की प्रक्रिया में जब समस्या का समाधान के लिए समस्या के कारणों को क्या किया जाता है, यहाँ पर कारणों को, ओके, कारणों को जानकर सूचना दी जाती है और तात्कालिक रूप से समस्या का समाधान किया जाता है। तो उसे ही हम क्या कहते हैं, नैदानिक मूल्यांकन। देखिए नैदानिक मूल्यांकन में क्या होता है कि अगर शिक्षण की प्रक्रिया में कोई बच्चे को कठिनाई हो रही है, कुछ टॉपिक आप कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं और उस टॉपिक को समझने में बच्चे को दिक्कत हो रही है, ओके, तो ऐसी सिचुएशन में बच्चे की जो समस्या क्या हुई कि वो अच्छे से टॉपिक को समझ नहीं पा रहा है, तो वो उसकी कठिनाई हो गई। अब इस कठिनाई को, इस समस्या के इस समस्या का कारण पहले ढूंढेगा टीचर जो है वो इस समस्या का कारण ढूंढेगा कि बच्चे को क्यों कठिनाई लग रही है। अगर कुछ बच्चे हैं, मान लीजिए कक्षा में फिफ्टी बच्चे हैं और फिफ्टी में से थर्टी बच्चे समझ रहे हैं और ट्वेंटी बच्चे नहीं समझ रहे, तो टीचर सोचेगा कि ये ट्वेंटी बच्चे क्यों नहीं समझ पा रहे इस टॉपिक को, या तो फिर आ, मैं इस तरीके का सिखा रहा रहा हूँ या रही हूँ जिससे बच्चे सीख नहीं पा रहे, या फिर इस बच्चे का थोड़ा सा माइंड थोड़ा माइंड लेवल थोड़ा सा कम है इसलिए बच्चे नहीं सीख पा रहे। तो इन सभी के बारे में टीचर क्या करेंगे, उन कारणों जो टॉपिक नहीं सीख पा रहे बच्चे, जिन टॉपिक में उनको कठिनाई हो रही, उन कठिनाइयों की समस्या के कारणों के बारे में पहले पता लगाएंगे और उसके बारे में पता लगा कर वो क्या करेंगे, तात्कालिक रूप से, यानी कि बच्चे को ये टॉपिक नहीं आए, मान लीजिए कोई पोयम पढ़ा रहा है और पोयम में समझ नहीं आ रहा है बच्चे को, तो बच्चा बोलेगा मैम मुझे पोयम में समझ नहीं आया, तो मैम क्या करेंगे, उसका रीज़न देखेंगे, क्या क्या कारण हो सकता है कि बच्चे को इतना पढ़ाने के बाद भी समझ में नहीं आ रहा है। अगर उनको कारण मिल जाता है तो टीचर क्या करेगा, उन कारणों को ध्यान में रखकर वो फिर से बच्चे को सिखाने की, अलग तरीके से सिखाने की कोशिश करेंगे और कुछ भी करके बच्चे को वो पोएम अच्छे से समझ में आए ऐसा ट्राई करेंगे। तो इस तरीके से वो क्या करते हैं, तात्कालिक रूप से समस्या का समाधान करते हैं। यह सामान्य बालकों के लिए प्रयोग किया जाता है। देखिए ये जो नैदानिक मूल्यांकन है वो कैसे बालकों के लिए, तो सामान्य जो बालक होते हैं, सामान्य बालकों का आईक्यू कितना होता है आपको पता ही होगा, नाइन्टी से नाइन्टी से कितना होता है, तो नाइन्टी से एक सौ दस तक का जो आईक्यू लेवल होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम सामान्य बालक कहते हैं ना। तो ऐसे जो सामान्य बालक है उन लोगों, उन बालकों के लिए इस नैदानिक मूल्यांकन यानी कि डायग्नोस्टिक Evaluation का प्रयोग किया जाता है। तो आपको पता चल गया है कि कक्षा में जो शिक्षण कार्य जब चलता है, जो शिक्षण की प्रक्रिया चलती है और उस शिक्षण की प्रक्रिया के दौरान अगर कोई समस्या होती है तो उस समस्या का क्या किया जाता है, उसके कारणों की खोज की जाती है और उस कारणों की खोज करने के बाद तात्कालिक रूप से उस समस्या का क्या किया जाता है, समाधान किया जाता है। उसे ही हम क्या कहते हैं, नैदानिक मूल्यांकन कहते हैं। और दूसरी बात आपको ये याद रखनी है कि सामान्य बालकों के लिए प्रयोग किया जाता है।
उसके बाद देखते हैं उपचारात्मक मूल्यांकन के बारे में। अब देखिए निदान, निदानात्मक मूल्यांकन होता है तो उसके बाद उपचारात्मक मूल्यांकन कभी-कभी करना पड़ता है। कभी-कभी क्या होता है, निदानात्मक मूल्यांकन के दौरान ही टीचर समस्या का समाधान कर देते हैं, लेकिन कुछ समस्या ऐसी होती है, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं कि जिनका निदानात्मक मूल्यांकन के द्वारा भी सम, उनकी समस्या का समाधान नहीं हो पाता है। तब तब जाकर शिक्षक को क्या करता करना पड़ता है, तो उनको उपचारात्मक मूल्यांकन करना पड़ता है। तो उपचारात्मक मूल्यांकन को हम क्या कहेंगे, remedial evaluation. Okay, remedial evaluation. अब रेमेडियल Evaluation में क्या होता है कि समस्या के कारणों की खोज करके क्या करते हैं, धीरे धीरे पूरी समस्या का समाधान किया जाता है। देखिए निदानात्मक में क्या होता था, तात्कालिक रूप से हम करते थे समस्या का समाधान, तात्कालिक तात्कालिक सॉरी यहाँ पर तात्कालिक निदानात्मक में क्या था, निदानात्मक जो मूल्यांकन था उसमें शिक्षक क्या करता है, तात्कालिक रूप से समस्या का समाधान करता है। जबकि यहाँ पर उपचारात्मक में क्या होता है, धीरे धीरे पहले उसके कारणों की खोज तो निदानात्मक में भी की जाती थी, उपचारात्मक में भी की जाती है, लेकिन फर्क इतना है कि कारणों की खोज करने के बाद यहाँ पर क्या होता है, तात्कालिक रूप से उस समस्या का समाधान किया जाता है। जबकि ये जो उपचारात्मक मूल्यांकन है उसमें क्या किया जाता है, धीरे धीरे पूरी समस्या का समाधान किया जाता है। देखिए मान लीजिए कि बच्चा कक्षा पाँच में पढ़ रहा है, कौन सी कक्षा में, कक्षा पाँच में बच्चा पढ़ रहा है। अब देखिए कक्षा पाँच के बच्चे का जो जो स्तर देखा जाए तो क्या होता है कि बच्चा अच्छे से पढ़ पाना हो चाहिए, उसे अच्छे से मैथ्स आनी चाहिए, है ना, उसे अच्छे से आ, उसका जो राय लेखन कार्य है वो भी अच्छा होना चाहिए। अब मान लीजिए कि कक्षा पाँच का जो बच्चा, एक बच्चा ऐसा है कि उसे पढ़ना नहीं आता है, वो अच्छे से पढ़ नहीं पाता है, कुछ शब्द कुछ वर्ड्स होते हैं वो वर्ड्स वो अच्छे से नहीं पढ़ पाता है, कुछ आर्टिकल्स होते हैं वो अच्छे से पहचान नहीं पा रहा है, ओके, या तो फिर उसे मैथ्स में बहुत ही पिछड़ा हुआ है। तो ये क्या हुई, उसकी समस्या हुई। अब इसकी समस्या टीचर ने निदान किया, टीचर को पता चला कि बच्चे को मैथ्स में बच्चा बहुत ही पीछे पीछे है, यानी कि उसे जोड़ करना नहीं आता है, गुना करना नहीं आता है ना, उसे माइनस करना नहीं आता है। तो टीचर क्या करेंगे, टीचर उसका निदान तो उस टीचर ने किया, लेकिन अब उसकी जो समस्या है क्या एक ही दिन में उस समस्या का समाधान हो पाएगा? तो बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो बच्चे को जोड़ सिखाना, उसको माइनस सिखाना, उसे मल्टीपल सिखाना, उसे डिवाइड सिखाना, तो ये तो उसके लिए टीचर को क्या कर क्या करना पड़ता है, उसके लिए टीचर को टाइम चाहिए। वो धीरे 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 पहले उसे प्लस करना सिखाएंगे, फिर उसे माइनस करना सिखाएंगे, उसके बाद वो गुना करना सिखाएंगे, भाग करना सिखाएंगे। तो स्टेप बाय स्टेप धीरे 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 इस समझ जो बच्चे की जो समस्या है उसे क्या करेगा टीचर, उसे सॉल्व करने की कोशिश करेगा। तो देखिए यहाँ पर निदानात्मक और उपचारात्मक में इतना डिफरेंट होता है। देखिए निदानात्मक में क्या होता है तो कारण की खोज तो की जाती है, लेकिन तात्कालिक रूप से वहाँ पर समस्या का समाधान हो जाता है। लेकिन उपचारात्मक मूल्यांकन में तात्कालिक रूप से समस्या का समाधान न होकर क्या होता है, धीरे धीरे पूरी समस्या का समाधान किया जाता है। अब ये जो है वो कैसे बच्चों के लिए होता है, जो विशिष्ट बालक होते हैं उसके लिए इसे प्रयोग किया जाता है। निदानात्मक में क्या होता था, वो सामान्य बालकों के लिए किया जाता था। तो ये क्या विशिष्ट बालक, विशिष्ट बालक किसे कहेंगे उसके बारे में मैंने आगे भी एक class में बताया था। जब हमने समावेशी शिक्षा के बारे में बात की तब मैंने आपको सामान्य बालक और विशिष्ट बालक की बात की थी और उसमें बताया था कि सामान्य बालक किसे कहते हैं और विशिष्ट बालक किसे कहते हैं। तो देखिए जिनका आईक्यू लेवल 90 से कम है या तो फिर 110 से क्या है ज़्यादा है, तो यहाँ पर इस तरीके अगर 90 से कम है या तो फिर 110 से ज़्यादा है, ऐसे बालकों को हम कहाँ पर रखेंगे, विशिष्ट बालकों में रखेंगे। और ऐसे भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे देखते हैं। अब देखते हैं वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन और आत्मनिष्ठ मूल्यांकन के बारे में। देखिए वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन किसे कहेंगे, तो जहाँ पर हेतुलक्षी प्रश्न होते हैं उसे हम वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन कहेंगे। मान लीजिए आप UGC_NET की एग्ज़ाम दे रहे हैं तो नेट के एग्ज़ाम में आपको एक क्वेश्चन दिया गया और उसके भी चार ऑप्शंस दिए गए। तो ये जो चार ऑप्शंस वाले आपको ऑप्शंस दिए दिए गए और यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, तो ये क्या हुआ आपका हेतुलक्षी प्रश्न बन गया। और इसमें क्या होता है कि एक उत्तर से तथ्यों का मूल्यांकन किया जाता है। आपको चार में से किसी एक को चुनना है या तो फिर चारों में से मान लीजिए दो, आपको यहाँ पर ये चार कथन दिए हैं और आपको ए बी सी या तो बी सी ए या तो फिर आपको बी सी डी या तो फिर सी बी डी, इस तरीके से आपको ऑप्शन दिए गए और उन ऑप्शनों में से आपको क्या करना है, कोई एक ऑप्शन को चुनना है। तो इसे हम क्या कहेंगे, वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन में इसे रखेंगे। तो अब आपको पता चल गया होगा कि वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन क्या है। तो हेतुलक्षी प्रश्न होते हैं उनमें एक ही आंसर परफेक्ट होते हैं, यानी कि उसका उत्तर क्या होता है, फिक्स होता है, ओके। और यहाँ पर विश्वसनीयता और वैधता क्या होती है, ज़्यादा होती है। विश्वसनीयता और वैधता क्या है उसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन में क्या होता है, विश्वसनीयता और वैधता क्या होती है, ज़्यादा होती है। और यहाँ पर उत्तर क्या होता है, फिक्स होता है। और यहाँ पर हेतुलक्षी प्रश्न होते हैं, यानी कि एक प्रश्न दिया जाता है और उसके ऑप्शन दिए जाते हैं। अब देखिए आत्मनिष्ठ मूल्यांकन, तो इसका विपरीत बन जाता है आत्मनिष्ठ मूल्यांकन। आत्मनिष्ठ मूल्यांकन में क्या होता है कि विस्तृत अभिव्यक्ति होती है। मान लीजिए आपको टीचर ने, आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपने देखा होगा यूजी पीजी की आप जब एग्ज़ाम दे रहे होते हैं तो वहाँ पर क्या आता है, आपको निबंध प्रकार के जो क्वेश्चंस आते हैं तो उन क्वेश्चंस को आपको क्या करना है, डिटेल्स में लिखना होता है ना। तो इससे हम क्या कहेंगे, विस्तृत अभिव्यक्ति वाले, अपने विस्तृत में आपको अभिव्यक्ति करनी होती है, वो भी अपने विचारों में, अपने शब्दों में उसमें अभिव्यक्ति की जाती है। जबकि मान लीजिए एक ही क्वेश्चन है और उसी क्वेश्चन के आंसर फिक्स नहीं होते, आप भी कुछ और लिखते हैं। मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसका आंसर अपने हिसाब से लिखते हैं, अपने वर्ड में लिखते हैं, अपने विचार के अकॉर्डिंग लिखते हैं। तो आपने जो आंसर लिखा है, ज़रूरी नहीं दूसरा व्यक्ति ऐसा ही आंसर लिखे, क्योंकि आपने तो अपने विचार रखे, तो यहाँ पर दूसरा व्यक्ति अपने खुद का विचार रखेंगे, तो आपके और दूसरे दूसरे व्यक्ति के विचार एक हो भी पाए या ना भी हो पाए, है ना। मोस्टली तो नहीं होते, आपके शब्द अलग होते हैं, इनके शब्द अलग होते हैं, आपके विचार अलग होते हैं, इनके विचार अलग होते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंट तो हमें देखने को मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर विस्तृत में आपको अभिव्यक्ति करनी होती है, यानी कि आपको डिटेल्स में अभिव्यक्ति करनी होती है। यहाँ पर क्या होता है, एक से ज़्यादा उत्तर मिलते हैं, मैंने अभी बताया ना, एक से ज़्यादा उत्तर मिल सकते हैं। और यहाँ पर मुक्त प्रश्नावली का प्रयोग किया जाता है, यानी कि व्यक्ति मुक्त रूप से अपने विचारों को वहाँ पर प्रकट कर सकता है। तो ये है आत्मनिष्ठ मूल्यांकन, और यहाँ पर क्या होता है, वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन, ओके। अब इसके बाद देखते हैं, अब इसके बाद देखते हैं परिमाणात्मक मूल्यांकन और गुणात्मक मूल्यांकन के बारे में। तो देखिए परिमाणात्मक मूल्यांकन में क्या होती है, जिसमें संख्याओं के रूप में लिखी लिख सकते हैं। परिमाणात्मक में क्या होता है कि आप संख्या के रूप में उसे उसका मूल्यांकन करते हैं। जैसे कि आपकी जो वजन होती तो वजन आप क्या संख्या के रूप में लिखते हैं ना, मान लीजिए फोर्टी सेवन के जी है ना, तो ये क्या किया आपने, फोर्टी सेवन ही संख्या है आपके, आपने संख्या के रूप में उसे लिखा। लंबाई है तो मान लीजिए आपने लिखी चार पॉइंट एट इंच है ना, तो ये क्या किया आपने संख्या के रूप में। बुद्धि लब्धि यानी कि आपकी I Q है, तो आपने आपकी I Q मान लीजिए नाइन्टी फाइव है, तो ये क्या हुआ नाइन्टी फाइव, ये संख्या के रूप में लिखा है ना। तो ये क्या होता है, यहाँ पर आ, संख्या के रूप में आ, लिखा जाता है। तो जो मूल्यांकन होता है उसे क्या किया जाता है, संख्या के रूप में लिखा जाता है।
अब उसके बाद देखते हैं कि गुणात्मक मूल्यांकन, तो इसके ही विपरीत क्या होता है, गुणात्मक मूल्यांकन होता है। तो गुणात्मक मूल्यांकन में क्या होगा, यहाँ पर गुणों के आधार पर मूल्यांकन होता है होगा। मान लीजिए कि किसी व्यक्ति में ईमानदारी कितनी है, उसके अंदर सत्यनिष्ठा कितनी है, उसमें क्रोध कितना है, है ना। तो एक दूसरे के साथ घुल मिलने की जो भावना है वो कि कितनी कैसी है, उसकी सामाजिकता मिति कैसी है, तो ये सब क्या गुण के आधार पर हो गया। तो ये हमारा गुणात्मक मूल्यांकन हो गया। उसके बाद देखते हैं तो आपको परिणाम परिमाणात्मक और गुणात्मक में अंतर पता चल गया है। यहाँ पर संख्या से मूल्यांकन होता है, यहाँ पर गुण गुणों के आधार पर आ, क्या किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है। अब आते हैं मेन टॉपिक पर, जो निर्माणात्मक मूल्यांकन है, जिसे हम क्या कहते हैं, रचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं, और उसे ही हम क्या कहते हैं, फॉर्मेटिव Evaluation कहते हैं। क्या कहते हैं, फॉर्मेटिव Evaluation कहते हैं। ठीक है, थोड़े थोड़े दिनों के अंतराल में लगातार मूल्यांकन किया जाता है। आपने कभी देखा होगा, अगर आप टीचर हैं तो टीचर लोगों को तो पता ही होगा कि यह निर्माणात्मक मूल्यांकन या रचनात्मक मूल्यांकन क्या है। तो देखिए, रचनात्मक मूल्यांकन क्या होता है, थोड़े थोड़े दिनों के अंतर में टीचर क्या करता है, टीचर बच्चों का मूल्यांकन करते हैं कि बच्चा कितना सीख पाया है, कहाँ पर उसे कठिनाई है, कहाँ पर उसे आ, उसे अच्छे से समझ में आया है या फिर कहाँ से उसे कुछ समझ में नहीं आया है, कौन सा टॉपिक उसे अच्छा नहीं लगा है, कौन से सब्जेक्ट में बच्चा क्या है पिछड़ा हुआ है, कौन से सब्जेक्ट में वो आगे है। इन सारी बातों के बारे में थोड़े थोड़े दिनों के अंतर में क्या लगातार मूल्यांकन किया जाता है और उसे ही हम क्या कहते हैं, निर्माणात्मक मूल्यांकन कहते हैं। अब निर्माणात्मक मूल्यांकन को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, फॉर्मेटिव Evaluation कहते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर याद रखने वाली बात देखिए, तो ये शिक्षण के दौरान होता है। क्या होता है, शिक्षण के दौरान होता है, यानी कि शिक्षण की प्रक्रिया जब चलती है उसी टाइम में शिक्षण की प्रक्रिया के दौरान ही क्या होता है, इस ऐसा मूल्यांकन किया जाता है। ओके, और शिक्षा के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है, शिक्षा के लिए किया जाता है। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन एक बार पूछा गया था। अब क्वेश्चंस क्या था उसके बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ। क्वेश्चन से था कि एक बावर्ची ने खाना बनाते समय खाने को चखा। क्या किया, एक बावर्ची था, उसने खाना बनाते समय क्या किया, खाने को चखा। तो जब खाना बनाते समय उसने खाने को क्यों चखा होगा, आप खुद सोच सकते हैं कि खाने में कोई मिस्टेक ना हो जाए, है ना, अगर मान लीजिए कि कोई शादी वगैरह जैसे कोई प्रसंग में खाना बनाने वाले होते हैं बावर्ची, तो वो लोग क्या करते हैं, खाना चख चख कर बनाते। क्यों? क्योंकि इसमें कोई कमी ना रह जाए, है ना, उसमें कोई कमी ना रह जाए और हमारा खाना कैसा हो, अच्छा हो। तो जब शिक्षण की प्रक्रिया में भी ऐसा ही कुछ होता है कि टीचर जब शिक्षा के दौरान, शिक्षण के दौरान जब बच्चों को सिखाते हैं तो वो भी क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं बीच बीच में, क्या बच्चा अच्छे से तो सीख पाया है ना, अच्छे से नहीं सीख पाया तो क्या करेंगे, उसका निदान करेंगे, उसका उपचार करेंगे, है ना। तो इस तरीके से निर्माणात्मक मूल्यांकन होता है, उसमें शिक्षा के लिए उसका मूल्यांकन किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर मैं क्वेश्चंस की बात कर रही थी, तो क्वेश्चन ये था कि एक बावर्ची ने खाना बनाते समय खाने को चखा, यह किस प्रकार का मूल्यांकन है? तो खाना बनाते समय उसने खाने को चखा है, खाना बनाने के बाद नहीं चखा, है ना। खाना पूरा बन गया उसके बाद नहीं चखा, खाना बनाते वक्त ही चखा जाता है ना। बनाने के बाद तो आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं, अगर कुछ करेंगे तो भी उसका स्वाद अच्छा नहीं होगा। अगर बनाते समय आप अगर उसे चख लेते हैं तो आपको बीच में ही पता चल जाता है कि इसमें इतनी कमी है, ये नमक कम है या मिर्च कम है, तो आप उसी टाइम पे नमक या मिर्च जो भी कम होगा उसे डाल देंगे और अच्छे अच्छा खाना बनाने की कोशिश करेंगे, है ना। तो जब खाना बनाते वक्त उसने खाने को चखा तो ये क्या हो गया, ये किसके, ये किस प्रकार का मूल्यांकन हो गया? तो ये हो गया हमारा निर्माणात्मक मूल्यांकन। क्या हो गया? निर्माणात्मक मूल्यांकन। और किसके लिए ये निर्माणात्मक मूल्यांकन, दूसरा क्वेश्चन से पूछा गया था कि निर्माणात्मक मूल्यांकन यानी कि रचनात्मक मूल्यांकन किसके लिए किया जाता है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि किसके लिए, तो शिक्षा के लिए। किसके लिए? तो शिक्षा के लिए निर्माणात्मक या रचनात्मक मूल्यांकन किया जाता है। अब देखिए आगे कि सीखने के लिए मूल्यांकन, ये देखिए शिक्षा के लिए, सीखने के लिए मूल्यांकन किया जाता है। ओके, ये बात आपको याद रखनी है। कक्षा में यहाँ पर क्या होते हैं, प्रश्न, कक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं और उसके आधार पर भी क्या किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है। बीच बीच में अगर आपको टीचर कोई यूनिट पढ़ा रहा है तो क्या करेंगे, यूनिट के मान लीजिए थ्री चार पीरियड बनते हैं एक यूनिट के, तो पहले पीरियड में बच्चा क्या सीखा है वो दूसरे दिन दूसरे दिन के पीरियड पीरियड में बच्चों को क्या करेंगे, पूछ लेंगे कि बच्चे ये क्या होता है, ये क्या होता है। तो बच्चे, हर बच्चे को पूछेंगे और हर बच्चे का मूल्यांकन करेंगे। तो ये क्या, पहले पीरियड में जो पढ़ा है वो दूसरे पीरियड में पूछा है, दूसरे पीरियड में जो पढ़ा है तो पहले और दूसरे का मिक्स करके तीसरे पीरियड में पूछेंगे। तो इस तरीके से पूरे यूनिट जब तक पूरा होगा तब तक वो क्या करेंगे, सतत मूल्यांकन करते रहेंगे। तो इस तरीके से कक्षा में प्रश्नों के आधार पर सेशनल टेस्ट रखकर जो हम सात दिन के, सात दिन के बाद टेस्ट लिया जाता है या फिर पंद्रह दिन के बाद जो टेस्ट लिया जाता है वो किस लिए, इसी का तो उदाहरण है निर्माणात्मक मूल्यांकन का। इसी तरीके से क्या होता है, सेमेस्टर टेस्ट होता है ना, सेमेस्टर वाइज जो टेस्ट होता है तो वो भी यही तो निर्माणात्मक मूल्यांकन का भाग होता है। ओके, तो इस तरीके से निर्माणात्मक जो रचनात्मक मूल्यांकन है वो कैसा होता है, सतत मूल्यांकन होता है उसका। सतत मूल्यांकन थोड़े थोड़े दिनों के अंतर में किया जाता है। ये बात आपको याद रखनी है। चलिए उसके बाद देखते हैं। उसके बाद आता है संकलनात्मक मूल्यांकन, जिसे हम क्या कहते हैं, योगात्मक मूल्यांकन, और इसे हम समेटिव Evaluation भी कहते हैं। तो देखिए अब इसमें क्या होता है कि ये मूल्यांकन ऐसा होता है जिसमें शिक्षण प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद, यानी कि आपने कोई जब शिक्षण की प्रक्रिया कंप्लीट पूर्ण कर दी और उसके अंत में शिक्षक छात्रों का क्या करता है, मूल्यांकन करता है। ओके, तो यहाँ पर मान लीजिए, यहाँ पर क्या होता है, जो निर्माणात्मक में क्या हुआ होता था, थोड़े थोड़े अंतर पर वो मूल्यांकन किया जाता था, यहाँ पर ऐसा नहीं है, पूरी प्रोसेस पूर्ण होने के बाद यहाँ पर मूल्यांकन किया जाता है। ये देखिए, ये मूल्यांकन का मैं अभी आपको सिंबल ऐसे ही रख देती हूँ ताकि आपको पता है। ये हमारा निर्माणात्मक मूल्यांकन है और ये हमारा संकलनात्मक मूल्यांकन है। तो निर्माणात्मक में क्या होता है, थोड़े थोड़े अंतरों में मूल्यांकन किया जाता था। अब ये संकलनात्मक यानी कि जिसे हम योगात्मक कहते हैं, तो योगात्मक मूल्यांकन में क्या होगा, उसमें पूरी प्रोसेस पूर्ण होने के बाद ही क्या होगा, मूल्यांकन किया जाता है। जिस जैसे कि मान लीजिए वार्षिक परीक्षा आपकी होती है जो वर्ष के अंत में होती है। और यहाँ पर देखिए निर्माणात्मक में क्या था, निर्माणात्मक में आपने लिखा था शिक्षा के लिए, किसके लिए, शिक्षा के लिए या सीखने के लिए, शिक्षा के लिए या सीखने के लिए मूल्यांकन किया जाता था, है ना। तो यहाँ पर संकलनात्मक मूल्यांकन किसके लिए किया जाता है, तो किसका मूल्यांकन किया जाता है, तो शिक्षा का मूल्यांकन किया जाता है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर शिक्षा का मूल्यांकन होता है, यहाँ पर शिक्षा के लिए मूल्यांकन होता है। क्या, शिक्षा के लिए बच्चे कितने सीखे हैं, कितने सीख नहीं पाए, बच्चे को कितना सिखाना अभी चाहिए, तो शिक्षा के लिए मूल्यांकन जब करना होता है तब हम निर्माणात्मक करते हैं। जब शिक्षा का मूल्यांकन जो हमने सिखा दिया है वो उसका मूल्यांकन जितना सिखाया है उसका मूल्यांकन जब हम करते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, शिक्षा का मूल्यांकन कहेंगे। ओके, और सीखने का मूल्यांकन होता है, यहाँ पर क्या होता है, सीखना, सीखने का मूल्यांकन, बच्चा जो सीखा है उसका मूल्यांकन। यहाँ पर बच्चा जो सीखने के लिए जो बच्चा कितना सीख पाया है या नहीं सीख पाया है उसका निदान और उपचार करने के लिए यहाँ पर निदानात्मक में क्या किया जाता है, निर्माणात्मक में मूल्यांकन किया जाता है, जबकि यहाँ पर शिक्षा का मूल्यांकन किया जाता है, सीखने का मूल्यांकन। आपको शिक्षा के लिए अगर आपको ये ऐसा शब्द आ जाता है और शिक्षा के लिए तो निर्माणात्मक याद रखना है, शिक्षा का आपको पूछा जाए तो आपको याद रखना है संकलनात्मक या तो योगात्मक मूल्यांकन। ये दोनों में बस इतना ही फर्क है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद देखते हैं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, जिसे यहाँ पर सीसीई कर देना। ओके, यहाँ पर थोड़ी सी प्रिंट मिस्टेक है, सीसीई। ओके, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन जिसे सीसीई कहा जाता है, उसका इंग्लिश में नाम है continuous and comprehensive evaluation. Okay, तो अब ये क्या होता है, पढ़ाई के साथ साथ शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, सांवेगिक, संज्ञानात्मक, नैतिक आदि पक्षों का मूल्यांकन, सर्वांगीण विकास का मूल्यांकन किया जाता है। देखिए पहले उसमें हमने जो निर्माणात्मक में और निर्माणात्मक और हमने जो दूसरा देखा योगात्मक, उसमें क्या देखा हमने, उसमें जो बच्चे को शिक्षा दी जाती है उसके बारे में मूल्यांकन किया जाता है ना। तो यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में क्या होता है, यहाँ पर व्यक्ति का, बच्चे का सर्वांगीण विकास के बारे में बताया जाता है, यानी कि बच्चे का शारीरिक विकास, उसका मानसिक विकास, उसका सामाजिक, सांवेगिक, संज्ञानात्मक, नैतिक आदि संपूर्ण उनका जो विकास के जो पक्ष है उन सभी पक्षों का मूल्यांकन यहाँ पर किया जाता है। ये जो मूल्यांकन होता है वो कैसा होता है, व्यापक मूल्यांकन होता है और ये निरंतर मूल्यांकन होता है। देखिए यहाँ पर दिया गया है कि C C E, okay, continuous comprehensive evaluation. तो कंटिन्यूस में क्या होता है कि रेगुलर और कंटिन्यू एक्टिविटीज़ के आधार पर बच्चा जो भी एक्टिविटीज़ करता है, जो आ, जो भी प्रोग्राम्स होते हैं स्कूल में, उसमें जो पार्टिसिपेट करता है, उन सारी बातों को उसमें क्या किया जाता है, उसमें आ, उसका मूल्यांकन किया जाता है। उसके बाद उसकी मेंटल प्रोसेस को देखा जाता है, उसकी इमोशनल इमोशनल प्रोसेस को भी देखा जाता है, फिजिकल सारी बातों को यहाँ पर क्या किया जाता है, देखा जाता है। ओके, और उसका variety of tools and technique, अलग अलग टेक्निक्स का यूज़ करके उसका Evaluation किया जाता है। तो ये था सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। ओके, आपको यहाँ पर सिर्फ यही याद रखना है कि सभी पक्षों को जोड़कर किसी भी छात्र का जब मूल्यांकन किया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। ओके, और वो भी कैसा होता है, निरंतर रूप से मूल्यांकन किया जाता है और उसे सीसीई के नाम से भी जाने जाते हैं। कंटिन्यूस का, कंटिन्यूस का सी, कॉम्प्रिहेंसिव का सी और ई, Evaluation का ई। तो आपको ये याद रखना है, सीसीई का फुल फॉर्म भी याद रखना है और सीसीई किसे कहते हैं तो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए अब आगे देखते हैं।
अब देखते हैं मूल्यांकन की प्रणाली के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए, मूल्यांकन की जो प्रणाली है वो दो तरह की प्रणाली हमें देखने को मिलती है, एक सी बी सी एस और दूसरी है सी जी पी ए। ओके, तो सी बी सी एस का फुल फॉर्म है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, यानी कि विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली, और दूसरा है सी जी पी ए, इसे हम कहते हैं cumulative grade points average. Okay, संचय ग्रेड पॉइंट असेसमेंट। ओके, तो इस तरीके से आपको दो बातें याद रखनी है, और सी बी सी एस और सी जी पी ए। तो सी बी सी एस का फुल फॉर्म आपको याद रखना है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, और सी जी पी ए का ना फुल फॉर्म है cumulative grade points average. Okay, चलिए देखते हैं इन दोनों के बारे में डिटेल्स में। देखिए सी बी सी एस क्या है, तो विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली जो है उसमें क्या होता है, गुणात्मक मूल्यांकन होता है। क्या होता है, गुणात्मक मूल्यांकन किया जाता है। इसमें लोचशीलता में दस सूत्रीय कार्यक्रम को अपनाया जाता है। अ, इसके बारे में मैं आप, आपको आगे बताती हूँ। आनुमानिक प्रक्रिया के दोषों को क्या किया जाता है, दूर करने के लिए इस प्रक्रिया का, इस प्रणाली का उपयोग किया जाता है। और दस अंकों की जगह क्या दिया जाता है, ग्रेडिंग दिया जाता है। देखिए यहाँ पर मैंने एक इमेज रखी है, देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ग्रेड पॉइंट, दिख रहा होगा आपको ग्रेड पॉइंट। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको ए ग्रेड, ए ग्रेड के कितने पॉइंट है, ए सॉरी एब्सेंट के कितने, फिर फेल के जीरो, फिर पास के चार क्रेडिट है, पॉइंट है, सी यानी कि सी ग्रेड अगर होगा तो क्या होगा, उसको पॉइंट कितने मिलेंगे, फाइव मिलेंगे। बी ग्रेड होगा तो उसे पाँच पॉइंट में छः पॉइंट मिलेंगे, बी प्लस होगा तो उसे सात पॉइंट मिलेंगे, ए, ए ग्रेड होगा तो उसे कितने पॉइंट मिलेंगे, एट मिलेंगे। ए प्लस होगा तो नाइन मिलेंगे, और ओ होगा तो उसे दस में से दस पॉइंट मिलेंगे। तो देखिए ये जो ग्रेड पॉइंट वाली जो बात होती है तो उसे ही हम क्या कहते हैं, सी बी सी एस प्रणाली कहते हैं। तो इस तरीके से इस प्रणाली को बताया जाता है। आपने देखा होगा कि अभी की जो दो हज़ार पंद्रह के बाद की जो भी मार्कशीट बनती है तो उन मार्कशीट में इस तरीके से आपको ग्रेड पॉइंट दे दिए जाते हैं और उसी ग्रेड पॉइंट के आधार पर यहाँ पर ग्रेड तय किए जाते हैं और ग्रेड के आधार पर उनके मार्क्स भी तय किए जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी मार्कशीट में सिर्फ ग्रेड पॉइंट और ग्रेड ही लिखे होते हैं, तो इसे ही हम क्या कहते हैं, विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली। ओके, अब उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो विश्व स्तरीय मूल्यांकन प्रणाली भारत में यूजीसी के द्वारा 2015 से लागू की गई। देखिए ये जो मूल्यांकन प्रणाली है वो क्या है, विश्व स्तरीय वर्ल्ड लेवल पर ये मूल्यांकन प्रणाली है। और उसमें क्या हुआ कि यूजीसी के द्वारा, देखिए भारत में कब आई, तो ये प्रणाली भारत में आई 2015 से लागू की गई। और किसके द्वारा लागू की गई, तो यूजीसी के द्वारा लागू की गई। ये बात आपको याद रखनी है। इसकी सहायता से क्या हुआ, वर्तमान काल की जो शिक्षण प्रणाली थी वो शिक्षक केंद्रित मूल्यांकन की जगह क्या बन गई, छात्र केंद्रित मूल्यांकन पर आधारित हो गई। यानी कि जब पहले क्या थी, शिक्षक केंद्रित प्रणाली पर आधारित थी, वो ही मूल्यांकन की पद्धतियाँ अब क्या हो गई, अब छात्र केंद्रित मूल्यांकन पद्धति बन गई। इसके द्वारा छात्रों के व्यवहार कुशल और कौशल आधारित मूल्यांकन दिया गया, जिसमें पारंपरिक मूल्यांकन प्रणाली के दोषों को दिया दूर किया गया। यहाँ पर क्या हुआ, जो पारंपरिक हमारी जो मूल्यांकन प्रणाली थी उसको उसके जो दोष थे उन दोषों का निवारण यहाँ पर ऐसी जो विश्व स्तरीय मूल्यांकन प्रणाली है उसके आधार पर दूर हो गए। ओके, दूर हो गए। ओके, और इसके द्वारा विभिन्न प्रकार के संस्थानों में एक ही प्रकार के मूल्यांकन को लागू करके मूल्यांकन को और अधिक लोचशील बना दिया गया। यानी कि इसके द्वारा ये जो प्रणालियाँ थी, जो नई प्रणाली आई, उन नई प्रणालियों के आधार पर क्या हुआ कि जो विभिन्न प्रकार की जो संस्थाएँ थी उन संस्थाओं में एक ही प्रकार की मूल्यांकन को लागू किया गया। पहले क्या होता था, हर संस्था के अलग-अलग मूल्यांकन प्रणालियाँ थी, लेकिन इसके आने से ये जो विश्व स्तर मूल्यांकन प्रणालियाँ जो भारत में आई, जो यूजीसी के द्वारा लागू की गई, इसके द्वारा क्या हुआ, हर एक संस्था में एक ही तरह की मूल्यांकन को लागू किया गया और इसके द्वारा क्या हुआ, मूल्यांकन को और अधिक लोचशील बना दिया गया। अब सीबीसीएस मूल्यांकन में आकलन करने की प्रक्रिया सुविधाजनक बन गई। सीबीसीएस की जो मूल्यांकन में जो आकलन करने की जो प्रक्रिया थी वो कैसी बन गई, सुविधाजनक बन गई। और जिसके द्वारा यूजीसी ने मूल्यांकन में एक रूपता लाने के लिए क्या किया, सीजीपीए की प्रणाली को लागू कर दिया। अब इसके इसके द्वारा यूजीसी ने फिर क्या किया कि मूल्यांकन में हर एक संस्था में क्या हो जाए, एक ही रूपता पाई जाए, इसीलिए हर हर जगह पर एक ही तरह का मूल्यांकन किया जाए, उसके लिए यूजीसी ने सीजीपीए की प्रणाली को लागू कर दिया। अब देखते हैं सीजीपीए की प्रणाली क्या है। तो देखिए सीजीपीए जो है उसे हम कम्युलेटिव ग्रेड पॉइंट्स एवरेज कहते हैं, जिसे संचय ग्रेड पॉइंट असेसमेंट भी कहा जाता है। ओके, तो ये जो है वो विश्व स्तरीय मूल्यांकन प्रणाली है। और इसमें क्या होता है, परसेंटाइल रैंक दिए जाते हैं, आपने देखे होंगे, तो इसमें परसेंटाइल रैंक दिए जाते हैं। देखिए उसमें आपने सी में क्या दिखा था, उसमें ग्रेड पॉइंट दिए जाते थे, है ना। और यहाँ पर क्या दिए जाते हैं, यहाँ पर परसेंटाइल दे दिए जाते हैं। आपने देखा होगा कि आपकी मार्कशीट में परसेंटाइल दिए जाते हैं। तो ये परसेंटाइल यहाँ पर सीजीपीए में दिए जाते हैं। एक संस्थान में से दूसरे संस्थान में जब छात्र ट्रांसफ़र होता है तो उसका मूल्यांकन यहाँ पर क्या होता है, जारी रहता है। तो सीजीपीए का जो पॉइंट दिया जाता है उसके आधार पर जो ग्रेड दिया जाता है, ग्रेड पॉइंट के आधार पर जब बच्चा एक संस्था में से दूसरी संस्था में जब जाता है तो उसका मूल्यांकन क्या होता है, जारी रहता है। उसका मूल्यांकन फिर से नहीं, लेकिन उसी मान लीजिए उसका जो भी सीजीपीए ग्रेड पॉइंट बना है उसी के आधार पर उस दूसरी संस्था में उसका क्या होगा, ग्रेड पॉइंट बनेगा। तो ये सीजीपीए की विशेषता है। अब देखिए यहाँ पर जो सीजीपीए कहाँ पर होता है, एस सी, और उसके साथ साथ एक एसजीपीए भी जुड़ा हुआ है। जो सेमेस्टर पद्धति हमारे यहाँ लागू की गई है उसमें सेमेस्टर पद्धति के आधार पर जो ग्रेड पॉइंट दिए जाते हैं उसे हम एसजीपीए कहते हैं। ओके, तो ये जो सीजीपीए और एसजीपीए है उसके बारे में देखिए यहाँ पर ये मेरी एक मार्कशीट है, ओके, एमए की मार्कशीट है, और उसमें देखिए यहाँ पर दिया है एसजीपीए, यानी कि मेरे जो सेमेस्टर थे उन सेमेस्टर की आ, क्या है यहाँ पर ग्रेड पॉइंट दिए गए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर देखिए सीजीपीए दिया गया है और उसके जो ग्रेड है देखिए ये यहाँ पर उसका ग्रेड पॉइंट दिया गया है। तो ये है सीजीपीए और एसजीपीए। कुछ लोगों को ये भी पता नहीं होता है कि उनकी मार्कशीट में कहाँ पर सीजीपीए लिखा हुआ होता है, एसजीपीए लिखा हुआ होता है। इसीलिए मैंने अपनी मार्कशीट यहाँ पर रख दी है और यहाँ पर आपको दिखाया है। देखिए ये मेरा एसजीपीए है और ये है मेरा सीजीपीए। ओके, तो इस तरीके से ये सीजीपीए की जो प्रणाली है और सीबीसीएस की जो प्रणाली है, इस दोनों प्रणाली के आधार पर क्या किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है। अब देखिए मूल्यांकन में की प्रक्रिया में पाने जा पाए जाने वाली विशेषताएं। तो देखिए मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है उनमें दो प्रकार की विशेषताएं पाई जाती हैं, एक है विश्वसनीयता और दूसरी है वैधता। ओके, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरीके से विश्वसनीयता और वैधता होती है। ओके, उसके बारे में आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर विश्वसनीयता क्या है और वैधता क्या है। तो एक ही परीक्षण समान परिस्थितियों में एक से ज़्यादा बार किया जाए तो एक समान निष्कर्ष आता है। मान लीजिए कि टीचर ने आज क्लासरूम में एक टेस्ट लिया और पंद्रह दिन बाद वही क्लासरूम में, वही परिस्थिति में, वही सिचुएशन में टीचर क्या करता है, उसी की तरह का जो टेस्ट यहाँ पर लिया था वैसा ही टेस्ट यहाँ पर पंद्रह दिन के बाद वही सिचुएशन में अगर लिया जाए तो यहाँ पर मान लीजिए कोई बच्चा है उसको ये टेस्ट में सेवेंटी फाइव मार्क्स आए और ये जो पंद्रह दिन के बाद जो टेस्ट लिया गया है उस सेम सिचुएशन, आपको ये याद रखनी है, समान परिस्थिति याद रखनी है, समान परिस्थितियों में एक ही एक ही जैसा टेस्ट, यानी कि यहाँ पर जो टेस्ट लिया गया था वैसा का वैसा टेस्ट यहाँ पर पंद्रह दिन के बाद लिया जाता है। यहाँ पर इनके सेवेंटी फाइव मार्क्स आते हैं तो यहाँ पर दूसरी बार टेस्ट लिया तो बच्चे को या तो सेवेंटी फाइव मार्क्स आएगी या तो फिर सेवेंटी फाइव के नज़दीक यानी कि सेवेंटी सेवन या सेवेंटी एट या तो फिर थोड़े से कम हो जाए सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर। तो ये क्या हुआ, उसके जैस जितने मार्क्स या तो फिर उसके नज़दीक के जो मार्क्स मिलते हैं, उसके नज़दीक का जो परिणाम मिलता है, रिज़ल्ट मिलता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि वो जो परीक्षण है वो कैसा है, विश्वसनीय। मान लीजिए किसी बच्चे का यहाँ पर सेवेंटी फाइव आया है और पंद्रह दिन के बाद जो टेस्ट लिया जाता है उसमें उसके नाइन्टी मार्क्स आ जाते हैं या तो फिर फिफ्टी मार्क्स आ जाते हैं, तो ये जो टेस्ट है वो विश्वसनीय तो नहीं बनेगा। लेकिन अगर उसने जो टेस्ट पहले दिया था, जिस सिचुएशन में दिया था, अगर वही टेस्ट दूसरी बार वही उसके जैसा ही या तो फिर वही टेस्ट पंद्रह दिन के बाद अगर ली जाए, यानी कि उसी सिचुएशन में लिया जाए और उसका जो रिज़ल्ट मिलता है वो उसके समान या तो फिर उसके नज़दीकी में ही उसका रिज़ल्ट मिलता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, वो टेस्ट कैसा होगा, विश्वसनीय होगा। अब वैधता के बारे में, तो जो परीक्षण जिन उद्देश्यों के लिए बना गया हो और उसी उद्देश्यों की प्राप्ति अगर उसी टेस्ट से होती है तो उसे हम क्या कहेंगे, वैधता कहेंगे। मान लीजिए कि आपने एक टेस्ट लिया टीचर के लिए, बराबर, ओके सॉरी, तो टीचर के लिए अगर आपने कोई टेट की एग्ज़ाम ली और टेट की जो एग्ज़ाम अगर आपको टीचर के लिए कोई टेस्ट अप्लाई करनी है तो आप क्या करेंगे, टीचर के टीचर को टीचर की ही अकॉर्डिंग टीचर की जो कार्य कौशल्य है उसके अकॉर्डिंग ही टेस्ट लेंगे या फिर उनको कोई ड्राइंग का टेस्ट देंगे, नहीं देंगे ना। ड्राइंग के टेस्ट से आपको थोड़ी ना पता चलेगा कि टीचर के गुण इसमें है या नहीं है। तो टीचर की जो अगर आपको टीचर की पसंदगी करनी है तो आपको उनको टीचर की ही टेस्ट देनी होगी, है ना। और जो चित्रकार के लिए अगर आपको टेस्ट लेनी है तो उसको आपको चित्रकार की ड्राइंग टेस्ट ही उसे देनी होगी। तो जिस पर, जो परीक्षण जिन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाया गया हो और उसी उद्देश्यों की पूर्ति अगर उसी टेस्ट से होती है तो उसे क्या कहेंगे, वो टेस्ट वैध है यानी कि वैलिड है। ओके, तो ये थी विश्वसनीयता और वैधता के बारे में। अब देखिए यहाँ पर वैधता के लिए विश्वसनीयता आवश्यक है, यानी कि वैधता जो है उसके लिए क्या होनी चाहिए, विश्वसनीयता होनी चाहिए, लेकिन विश्वसनीयता के लिए वैधता की ज़रूरत नहीं है। तो ये बात आपको खास याद रखनी है। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि वैधता वैधता के लिए निम्न में से कौन से कथन सही है, और इस तरीके से आपको कथन दिए जाते हैं कि वैधता के लिए विश्वसनीयता जरूरी है, वैधता के लिए विश्वसनीयता जरूरी नहीं है, विश्वसनीयता के लिए वैधता जरूरी है, विश्वसनीयता के लिए वैधता जरूरी नहीं है। इस तरीके से आपको कथन दिए जाते हैं और पूछे जाते हैं कि कौन से कथन सही है। तो आपको ये दो बातें याद रखनी है कि वैधता के लिए विश्वसनीयता अनिवार्य है और विश्वसनीयता के लिए वैधता अनिवार्य नहीं है। ओके, अब उसके बाद देखते हैं, अब उसके बाद हम देखते हैं ऑनलाइन एग्ज़ाम एंड Evaluation के बारे में। अब आपको पता होगा ये जो कोरोना की महामारी है, उन कोरोना की महामारी में हम ऑनलाइन ज़्यादा रहने लगे हैं ना। तो कोई अगर कोई पीएचडी भी कर रहा होगा तो उनका पीएचडी कोर्स भी ऑनलाइन हो गया होगा, है ना। तो सारी प्रोसेस एग्ज़ाम भी ऑनलाइन होने लगी है। तो ये क्या है, ऑनलाइन एग्ज़ाम एंड Evaluation के बारे में अगर देखा जाए तो ऑनलाइन एग्ज़ाम एंड Evaluation का जो क्षेत्र है वो अभी बढ़ रहा है। धीरे धीरे क्या होता जा रहा है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम काफ़ी कंडक्ट कराई जा रही है और वैसे भी ऑनलाइन एग्ज़ाम का बहुत बड़ा फ़ायदा भी हमें होता है। आपने देखा होगा UGC_NET की जो हमारी एग्ज़ाम है वो कैसे होती है, ऑनलाइन तो होती है, है ना, ऑनलाइन तो ली जाती है। तो यहाँ पर आप आपको क्या होता है कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होती है, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम होती है। जैसे ही आप एग्ज़ाम दे दो आपके आंसर वहाँ पर तो चले जाते हैं और रिज़ल्ट भी जल्दी मिल जाता है, है ना। तो ऑनलाइन एग्ज़ाम एंड Evaluation का क्षेत्र बढ़ रहा है। एक साथ अधिक से अधिक छात्रों को सम्मिलित भी किया जा सकता है। इसमें क्या होता है कि एक साथ आपको अधिक से अधिक अगर छात्रों को सम्मिलित किया जाना हो तो आप कर सकते हैं ना। अगर देखिए ऑफलाइन एग्ज़ाम होती है तो आपको सारे Class की आ, आ, सारे Class की व्यवस्था करनी पड़ती है। कितने बच्चे, अगर बहुत ज़्यादा बच्चे होते हैं तो बच्चों को कहाँ पर बिठाना उसकी प्रॉब्लम रहती है। और ऑनलाइन एग्ज़ाम में क्या होती है कि कंप्यूटर पर अगर आपको एग्ज़ाम नहीं तो एक मान लीजिए ये कंप्यूटर की जो लेबोरेटरी लाइब्रेरी होती है, लेबोरेटरी होती है, उस लेबोरेटरी में बैठ बिठाया जाता है ना। तो वहाँ पर एक ही साथ आप 200 से 300 लोग तो एग्ज़ाम दे ही सकते होंगे। आप, आपने देखा होगा UGC_NET की एग्ज़ाम में ऐसा ही ऐसा ही तो होता है। दो सौ से तीन सौ बच्चे होते हैं, वो एक ही रूम में बैठकर एग्ज़ाम दे सकते हैं, है ना। लेकिन ऑफलाइन एग्ज़ाम में दो सौ से तीन सौ बच्चों को एक ही कक्षा में बिठाना बहुत ही मुश्किल होता है ना। उसकी जो व्यवस्था होती है बहुत बहुत दिक्कत वाली होती है, क्योंकि पेपर देने होते हैं, पेपर लेने होते हैं, साइन लेनी होती है ना। तो इतने सारे बच्चों की एक ही class में इस तरीके की साइन लेना, पेपर देना, पेपर लेना, ये सारी बातें बहुत ही आ, समय लेने वाली बात हो जाती है। जबकि यहाँ पर ऑनलाइन होती है तो ऐसा कुछ होता ही नहीं है कि पेपर देना, पेपर लेना, ऐसा कुछ भी होता नहीं है ना। साइन लेनी होती लेकिन वो भी साइन भी फटाफट ली जाती है। तो यहाँ पर क्या होती है, अधिक से अधिक छात्रों को यहाँ पर सम्मिलित किया जा सकता है। उसके बाद त्रुटियों की संभावना भी कम हो गई है। अब ऑनलाइन एग्ज़ाम हो गई, यानी कि ऑनलाइन एग्ज़ाम में जो त्रुटियाँ जो ऑफलाइन एग्ज़ाम में होती थी वो त्रुटियाँ भी नहीं होगी, है ना। फिर क्या होता है, जो लोग चोरी करके पास होते थे, है ना, <laughs> जुगाड़ करके पास होते थे, वो भी प्रोसेस बंद हो गई, क्योंकि आपको कंप्यूटर पर एग्ज़ाम देनी होती है, इसलिए आपको अपने पास कुछ भी लेकर ही नहीं जाना होता है, ना ही पेंसिल लेकर जाना, ना ही बॉल पेन लेकर जाना, कुछ भी लेकर नहीं जाना होता है। तो क्या होता है, वो जो चोरी की जो प्रोसेस होती थी वो भी कम हो गई है। धन, समय और शक्ति का भी बचाव हो गया है ना, धन का भी बचाव हो गया, यानी कि अगर पेपर प्रिंट कराने जाए तो कितना खर्च हो जाता है, तो यहाँ पर पेपर वगैरह कुछ प्रिंट नहीं कराना होता है, तो यहाँ पर धन की भी बचाव हो गया, समय भी बच जाता है। अगर पे एक ही मान लीजिए कि कोई एग्ज़ाम कंडक्ट करानी है तो दस पेपर अगर कंप्यूटर ऊपर डाल देते हैं एक ही बार में, तो उसमें कोई बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। फिर उनकी शक्ति का भी बचाव हो जाता है, पेपर प्रिंट कराने जाना, पेपर लेने जाना, है ना, तो लेकर सेंटर पर देना, ये सारी झंझट से तो क्या हो जाता है, मुक्त मुक्ति मिल जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, धन, समय और शक्ति का बचाव हो जाता है। छात्रों को स्वमूल्यांकन के लिए प्रोत्साहित भी किया जाता है। छात्र खुद से भी स्वमूल्यांकन कर सकते हैं कि उन्होंने जो एग्ज़ाम दी, कुछ एग्ज़ाम इस तरीके की होती है कि आपने अभी एग्ज़ाम दी और जैसे ही सबमिट कर दिए आपके वो क्वेश्चंस और क्वेश्चंस के आंसर जो आपने सबमिट कर दिए, तुरंत ही सबमिट करने के बाद तुरंत ही स्क्रीन ऊपर आपको दिखा देंगे, भाई आपका स्कोर इतना बन गया, आपने इतने आंसर सही दिए, इतने आंसर गलत दिए और आपके मार्क्स इतने बन गए, ये तुरंत ही मिल जाता है। पीएचडी की जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होती है इसी तरीके की होती है। जैसे ही आप ओके बटन दबा दो कंप्यूटर पर और सबमिट कर देते हैं, तो सबमिट करने के बाद तुरंत ही पेज खुल जाता है, आपको दिखा देते हैं कि आपके इतने क्वेश्चन सही है, इतने क्वेश्चन गलत है, आपके स्कोर इतने हैं। तो ये क्या हो गया है, छात्रों को भी अपना स्वमूल्यांकन करने को उसे उसे जानने को मिला कि नहीं, जो मैंने क्वेश्चंस इतने सही किए, इतने गलत किए, वो ऑफलाइन में क्या होता था कि छात्र देख ही नहीं पाते थे उसने कि कौन से क्वेश्चंस गलत किए थे, कौन से क्वेश्चंस उसने गलत लिखे थे। और यहाँ पर तो छात्र खुद से देख सकता है कि अब उसने कौन से क्वेश्चन सही किए, कौन से क्वेश्चंस गलत किए, है ना। तो ये स्व मूल्यांकन के लिए भी छात्रों को क्या किया जाता है, प्रोत्साहित किया जाता है। C B C S, C G P A, S P S S का नवाचारिक प्रयोग भी इसके आधार पर क्या बढ़ता जा रहा है। इसके आधार पर ये जो सी बी सी एस जो जो प्रणालियाँ हैं मूल्यांकन की, उन प्रणालियों का भी क्या हो जाता है, नवाचारिक प्रयोग बढ़ता जा रहा है। तो ये थी हमारी ऑनलाइन एग्ज़ाम और ऑफलाइन एग्ज़ाम के बारे में। ठीक है, ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे उसका क्षेत्र भी बढ़ रहा है, एक साथ अधिक से अधिक छात्रों को सम्मिलित किया जा सकता है। ऑफलाइन एग्ज़ाम में वहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत रहती है, यहाँ पर त्रुटियों की संभावना कम हो गई है। जहाँ पर ऑफलाइन में क्या होता था कि प्रोफेसर खुद से मूल्यांकन करते थे पेपरों का, तो कुछ बच्चों को अच्छे मार्क्स मिल जाते थे, कुछ बच्चों को कम मार्क्स मिलते थे। उन उन्होंने जो लिखा होता है उसके अकॉर्डिंग उनको कुछ लोगों को क्या होता था कि कम मार्क्स मिलते थे। ऑनलाइन में क्या होता है, ऑनलाइन एग्ज़ाम में ऐसी त्रुटियाँ कम हो गई है, जैसे ही आप आंसर क्लिक करते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही आपको रिज़ल्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर त्रुटियाँ होने की संभावना कैसे होती है, कम होती है। यहाँ पर धन, समय और शक्ति का बचाव होता है, जबकि ऑफलाइन में क्या होता है, धन भी ज़्यादा, पेपर प्रिंट कराना, पेपर लाना देना, उसका खर्च, वो सभी का जो खर्च होता है वो क्या होता है, बढ़ जाता था। यहाँ पर ऑनलाइन में ऐसा कोई खर्च होता नहीं है और यहाँ पर समय भी कम होता है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होती है तो कंप्यूटर कंप्यूटर पर भी आपको तुरंत ही आंसर, तुरंत ही रिज़ल्ट मिल जाता है। जहाँ ऑफलाइन में क्या होता था, प्रोफेसर पेपर चेक करते थे, उनके बाद वो मार्किंग करते थे, मार्किंग करने के बाद आपका रिज़ल्ट बनता था, तो शायद दो तीन महीने ऐसे ही लग जाते। तो यहाँ पर क्या होती है, ऑनलाइन एग्ज़ाम में आपको या तो तुरंत ही रिज़ल्ट मिल जाता है या तो फिर आपको दस पंद्रह दिन या बीस दिन में तो आपका रिज़ल्ट क्लियर होकर आपको मार्कशीट भी मिल जाती है। तो यहाँ पर धन, समय और शक्ति का बचाव भी होता था, वन होता है ऑनलाइन एग्ज़ाम में। छात्रों को स्वमूल्यांकन के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। ऑफलाइन में ऐसी कोई सुविधा नहीं होती थी, बच्चे ने क्या गलत लिखा, क्या सही लिखा है, वो भी वो चेक नहीं कर पाते थे। ओके, यहाँ पर C B C S, C G P A, S P S S का नवाचारिक प्रयोग भी बढ़ा जा रहा, बढ़ता जा रहा है। तो ये थी ऑनलाइन एग्ज़ाम और ऑफलाइन एग्ज़ाम के बारे में। तो दोस्तों हमने आज Evaluation के बारे में पूरी की पूरी डिटेल्स आपको बता दी है। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो गया है, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की कि आपको एक ही वीडियो में सारी डिटेल्स अच्छे से बताऊँ। मैंने आपको अच्छे से बता दी है। अगर आपको इसमें भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, या तो फिर मेरा जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें जाकर आप कमेंट कर दीजिएगा, या तो फिर मुझे पर्सनल मैसेज भी व्हाट्सएप में कर सकते हो। ओके।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और हाँ, मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you.